इस लेक्चर के अंदर मैं आपको दो किस्म की पावर ट्रांसफॉर्मेशंस बताऊंगा जो डेटा को नॉट नॉन नॉर्मल डेटा या नॉन गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशंस को गॉशियन डिस्ट्रीब्यूशंस या नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशंस के अंदर कन्वर्ट कर देती हैं। बल्कि चलो आप क्या याद रखोगे, तीन किस्म की ट्रांसफॉर्मेशंस बता देता हूँ। पहली है बॉक्स कॉक्स, सेकंड होगी ये Johnson, number third is quantile transformations. ये तीनों तीनों चीज़ें हम देखते हैं बारी बारी और डेटा को ट्रांसफॉर्म करके देखते हैं कि डेटा किस तरीके से नज़र आता है। Let's jump into the screen. यहाँ पे कोड के अंदर आपको सारी चीज़ें इंशाल्लाह समझ आ जाएंगी and we will actually see कि किस तरीके से हमारा डेटा जो है वो काम करता है। ओके जी, तो यहाँ पे मैं एक पहले बनाता हूँ जी ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन हमने करनी है डेटा की। सबसे पहले तो हम लाइब्रेरीज इंपोर्ट करते हैं, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट नमपाई, बल्कि पांडास पहले करते हैं, pandas as P D, import numpy as N P, numpy as N P, and then हम करते हैं इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब और, और हम करते हैं import seaborn as S N S. ये हमने कर ली, ठीक है। और सबसे पहला काम जो हम करेंगे इन चार लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करने के बाद, वो काम होगा कि हम डेटा जनरेट करते हैं जो नॉन नॉर्मल डेटा है, not normal. Generate non normal data. For example हम एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशंस देख लेते हैं, एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशंस, ठीक है, एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन जनरेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम करेंगे N P dot random dot seed, कोई भी रैंडम सीड से हम स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे हम नंबर दे देते हैं तो ज़ीरो। जब आप इससे स्टार्ट करेंगे तो आपका डेटा भी सेम वही बनेगा अगर सेम आप नंबर देते हैं, ठीक है। अगर नंबर डिफरेंट होगा तो आपका डेटा भी डिफरेंट बनेगा। तो मैं डेटा यहाँ पे बनाता हूँ D F is equal to, यहाँ पे इसको हम कोई भी किस्म का डेटा बना सकते हैं। मैं सिंपली क्या करता हूँ, यहाँ पे N P dot random dot exponential thousand इसका साइज रख लेता हूँ, यानी कि थाउजेंड रो है हमारे पास डेटा के पॉइंट्स होंगे। स्केल कर देता हूँ इसको टू पे, ठीक है। Let's see हमारा डेटा जो है वो किस तरीके से नज़र आता है। और बल्कि हम इसको क्या करते हैं, पांडास डेटा फ्रेम में भी कन्वर्ट कर लेते हैं। D F is equal to P D dot data frame, और यहाँ पे इसके अंदर डी एफ कर देते हैं दोबारा से, कॉलम्स को वैल्यूज़ बोल देते हैं, या मैं यहाँ पे कह देता हूँ नंबर, ठीक है, बल्कि वैल्यूज़ कह देते हैं, ये ज़्यादा ईजी रहेगा। तो ये हमारा डेटा बन गया। इस डेटा को अगर देखा जाए तो data is looking something like this, ठीक है। और ये अगर डेटा की शेप देखें हम, डेटा का हेड इस तरीके से, यानी कि ये डेटा रैंडमली हमारे पास आ गया। और अगर मैं इसकी शेप देखूं तो it will show me something like thousand multiplied by one, thousand हमारे पास जो हैं वो रोज़ हैं, एक कॉलम है, ठीक है। So this is how we created this data. अब इसका सबसे पहले तो S N S dot hist plot बना के देखते हैं डी एफ का, और वैल्यूज़ का बनाते हैं के डी ई ट्रू कर लेते हैं, तो हमारा डेटा कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है।
अगर आप गौर करें तो ये है जी आपका डेटा इस वक्त, राइट। अब इसको हम ट्रांसफॉर्म करने लगे हैं डेटा के ऊपर ट्रांसफॉर्मेशंस को यूज़ करके, and then we will see कि ये ट्रांसफॉर्मेशन डेटा का क्या हाल करती हैं। सबसे पहला काम जो आपने ट्रांसफॉर्मेशंस का करना है उसके लिए आपने यहाँ पे इंपोर्ट करना है from S K learn dot preprocessing dot, अगर आप और लगाएंगे तो आपके पास पावर ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगा, पी ओ, बल्कि यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं इसको, import power transformer. Power transformer हमने कर लिया इंपोर्ट यहाँ पे। अब हमने क्या करना है, पावर ट्रांसफार्मर के थ्रू डेटा को ट्रांसफॉर्म करना है। वो कैसे हम करेंगे, उसके लिए सिंपली हम पहले इस ट्रांसफार्मर को दो हिस्सों में तकसीम करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे P T underscore box Cox एक कर लेता हूँ, ठीक है। तो उसका क्या मतलब है कि मैं जब भी पावर ट्रांसफॉर्मेटर ट्रांसफार्मर का मेथड बॉक्स कॉक्स लगाऊंगा तो मैं ये वाला ट्रांसफार्मर यूज़ करूँगा। पिछले लेक्चर में हमने इसको स्केलर बोला था, अब हम इसको पी टी बॉक्स कॉक्स बोल रहे हैं, आप कोई भी इसका नाम लगा सकते हैं। तो ये ट्रांसफार्मर है जो ऑलरेडी बिल्ड है, वो ट्रांसफार्मर, ठीक है। ट्रांसफार्मर क्या होता है, जो एक डेटा को दूसरी शेप में कन्वर्ट करेगा। सेकंड, मैं इसी के अंदर ही येओ जॉनसन को कर लेता हूँ। तो ये इस तरीके से हमारे पास दो मेथड जो हैं वो आ गए, बॉक्स कॉक्स एंड येओ जॉनसन। मैं दोनों ही कर लेता हूँ, यहाँ पे स्पेलिंग पूरी लिख लेते हैं, जॉनसन भाई नाराज़ ना हो जाए कि साडा पूरा ना ही नहीं लिखा है, बल्ले भी काका। सो इस वजह से मैंने इन दोनों को यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया, राइट। अब एक चीज़ याद रखें कि data must be positive for Box Cox transformation. Data का पॉजिटिव होना ज़रूरी है, और अगर आप गौर करें हमारा सारे का सारा डेटा जो है वो पॉजिटिव है, ठीक है। और इसकी, इसकी मिसाल हम ऐसे देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे डी एफ डॉट मिन लिखूँ, डी एफ डॉट मिन, तो ये मुझे मिनिमम वैल्यू देगा which is point zero zero one zero nine two, ठीक है। सो इसका मतलब है मिनिमम वैल्यू मेरी माइनस में नहीं है, that means my data is positive. तो बॉक्स कॉक्स की पहली अजम्पशन क्या है, data must be positive. Box Cox के लिए डेटा मस्ट बी पॉजिटिव। अब समझ आई, अजम्पशंस जो हैं हर किसी चीज़ की आपने देखनी है। सो इस वजह से हम जब बॉक्स कॉक्स को हमने लगाना है तो हम बॉक्स कॉक्स को सिंपली क्या करेंगे, बॉक्स कॉक्स को फिट करेंगे इस डेटा पे और उसको रीशेप करना पड़ेगा हमें डिफरेंट चीज़ों के ऊपर, ठीक है। अब हमने क्या किया है, डेटा को ओरिजिनल डेटा के ऊपर हमने लगाना है इसको। तो मैं यहाँ पे इस पूरे के पूरी चीज़ को पहले तो माइनस करता हूँ और यहाँ पे हम डीएफ के अंदर एक नया कॉलम डालते हैं जिसका नाम हम रखते हैं कि जी बॉक्स कॉक्स ठीक है। बॉक्स कॉक्स ये वाला हमने नया कॉलम बनाया डीएफ के अंदर और उसमें क्या वैल्यूज डाली, box Cox dot fit transform, जो वैल्यूज फिट ट्रांसफॉर्म हो जाएंगी बॉक्स कॉक्स के जरिए उसको हमने यहाँ पे ऐड कर दिया। Simple is that, nothing more than this. आप सिंपली ये वाला काम करेंगे, ठीक है। और जाहिर बात है जब आप ट्रांसफॉर्म कर देते हैं इसके प्लस वन भी आप लिख सकते हैं, उससे ये होगा कि आपका पूरे का पूरा डेटा जो है वो बेसिकली प्लस वन ऐड कर देगा, यानी कि आपके डेटा को पॉजिटिव कर देगा। यहाँ पे सिंपली आप प्लस वन ऐड कर देंगे, ठीक है। और ये बॉक्स कॉक्स के लिए आपके लिए ज़रूरी होता है। दस, दूसरा जियो, अ, यो जॉनसन है, आप वो वाला डेटा भी आप यहाँ पे इस तरीके से प्रिंट कर सकते हैं और डेटा के ऊपर ट्रांसफॉर्मेशन लगा सकते हैं, ठीक है जी। तो ये दो आपके पास बॉक्स कॉक्स एंड यो जॉनसन की आपके पास जो है वो, अ, ट्रांसफॉर्म डेटा आ गया, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ट्रांसफॉर्म डेटा है कहाँ पे, मैंने इसको रन किया, डेटा ट्रांसफॉर्म हो गया। अब मैं डी एफ डॉट हेड आपको करके दिखाता हूँ एंड here you go, ठीक है। आपका डेटा जो यहाँ पे वैल्यूज़ के अंदर 1.591749 था, ये इस तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गया, ये सारे का सारा डेटा इस तरीके से कुछ ट्रांसफॉर्म हो गया। और ये जॉनसन के अंदर भी आपके पास डेटा जो है वो इस तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गया। But now we will see कि डेटा हमारे पास किस तरीके से शो हो रहा है। Now we will create histogram for all of these three, ठीक है। So create histograms for all columns using sns dot hist and KDE is equal to true, use a for loop. अब ये इतना कुछ मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि अक्सर औकात आपको नहीं याद रहता कि किस तरीके से आपने सभी को शो करवाना है। तो मैंने सिंपली यहाँ पे ये वाला एक कॉलम लिखा, कोड लिखा है एंड here you go, ये आपके पास जनाब सारे के सारे जो है वो डेटा ट्रांसफॉर्म होके आ गया। अब अगर आप गौर करें तो ये डेटा था आपका, ये वाला हो गया है और ये वाला हो गया है, ठीक है। आपको समझ आ गई किस तरीके से आपका डेटा जो है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है, अगर गौर करें इस पर, ठीक है। And this is how you can actually transform your data. आपका डेटा जो है वो इस तरीके से एक कर्व के अंदर, बेल कर्व के अंदर आ गया। ऑब्वियसली ये टोटली ट्रांसफॉर्म डेटा नॉर्मल नहीं है अभी, because there are few things जो हमें और भी समझनी है। सो ट्रांसफॉर्म करने के लिए जो मेथड है मैंने आपको बताया वो यहाँ पे देख लें कि आपने सिर्फ उस मेथड को कॉल करना है which is power transformer, Box Cox and Yeo Johnson दोनों को फिट कर देना है। किस तरीके से, इस तरीके से। अब एक यहाँ पे चेंज और आती है which I am going to show you कि वो कैसे पता चलेगी। अगर आप गौर करें तो मैं यहाँ पे नॉन लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन पे जाता हूँ, ये इन्होंने कोड लिखे हुए हैं। अगर मैं यहाँ पे बॉक्स कॉक्स देखूँ, ये इसकी इक्वेशन है, बेसिकली ये जॉनसन की इक्वेशन है, ये आपके पास बॉक्स कॉक्स ट्रांसफॉर्म की इक्वेशन है लैम्डा के साथ, इसको हम बाद में देखेंगे मैथमेटिक्स को, बट फॉर नाउ अगर आप गौर करें तो यहाँ पे मेथड के साथ उन्होंने स्टैंडर्डाइज भी किया हुआ है, फॉल्स या ट्रू आप कर सकते हैं। तो एक तो ये चीज़ आप ऐड करके देखें कि क्या आपके डेटा के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है। सेकेंडली, जब आप पावर ट्रांसफार्मर को यूज़ करते हैं तो आप जैसे क्वांटाइल ट्रांसफार्मर है ना, आप इसको यूज़ करके यहाँ पे अपनी आउटपुट बता सकते हैं कि किस तरीके से आपने कौन सी आउटपुट लेनी है। तो अब मैं इसमें एक और एडिशन करने वाला हूँ प्री प्रोसेसिंग के साथ क्वांटाइल ट्रांसफार्मर की, फिर मैं आपको समझाता हूँ कि किस तरीके से ये क्वांटाइल ट्रांसफॉर्म होगा। मैं यहीं पे ऐड करता हूँ from S K learn dot preprocessing import quantile transformer, quantile transformer, और यहाँ पे मैंने क्वांटाइल ट्रांसफार्मर को ला के अब तीसरे नाम पे हम करते हैं quantile normalization, quantile transformer. Output मैंने रखनी है इसकी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि ये क्या करे, डेटा को नॉर्मलाइज कर दे सिंपली, ठीक है। तो ये मैंने आउटपुट इसकी यहाँ पे रख दी। Now we will add this here, D F के अंदर क्वांटाइल ट्रांसफार्मर ये मैंने लगा दिया, ये डी एफ के अंदर जो क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन बन गई, ये इसको मैं रन करता हूँ एंड हियर यू गो। आप चेक करें कितनी ज़बरदस्त किस्म की नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हुई है, चेक करें आप क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन के साथ, सही है। क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन क्या करती है, अगर आपको ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। रीज़न ये है कि अगर मैं एक एक पॉइंट को बार बार क्लियर करने बैठूंगा तो आपका जो कोर्स हमारा छः माह का है वो पूरा नहीं हो पाएगा। So I would highly recommend कि आप यहाँ पे जाके देखें कि जब क्वांटाइल्स ट्रांसफॉर्म होते हैं, क्वांटाइल्स होते क्या हैं, किस तरीके से वो ट्रांसफॉर्म होते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें उसमें मैटर करती हैं। लेकिन जो मेन काम है, आप इस क्वांटाइल ट्रांसफार्मर को यूज़ करके डेटा को नॉर्मलाइज इस तरीके से कर सकते हैं। और यही चीज़ तो आपको दिखाई थी ना मैंने ग्राफ के अंदर, अगर आप गौर करें कि क्वांटाइल ट्रांसफार्मर हर एक चीज़ को चेक करें क्या कर रहा है, नॉर्मलाइज कर रहा है। बाई मॉडल को भी, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन को भी, गॉशियन को भी, इसको भी, तीनों को नॉर्मलाइज इसने कर दिया। लॉग नॉर्मल को, काई स्क्वायर को और वाइपुल को, इन तीनों को भी इसने नॉर्मलाइज कर दिया। सो इसका मतलब है क्वांटाइल ट्रांसफार्मर जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट काम अदा करता है जब आप चीज़ों को नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। But on the other side you can also use, uh, different किस्म के जो आपके दूसरे पावर ट्रांसफार्मर है and they work as well. कहाँ पे वो काम करेंगे आप गौर करें ज़रा। Log normal distribution, chi square and Weibull, इन दोनों पे बॉक्स कॉक्स काम करेगा अगर आप गौर करें, ठीक है। बॉक्स कॉक्स इन दोनों पे काम करेगा और ह्यू जॉनसन भी काम करेगा, ठीक है, इन, इन दो डिस्ट्रीब्यूशंस पे। लॉग नॉर्मल पे भी ये काम करेगा बट ह्यू जॉनसन की थोड़ी सी मसला आ जाएगा, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बना देगा, इसकी भी नॉर्मल बना देगा, इसकी भी, लेकिन ये जॉनसन थोड़ा सा यहाँ पे गैप छोड़ देगा स्टार्ट में, ठीक है। तो आफ्टर क्वांटाइल ट्रांसफॉर्मेशन सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा। So you can have a guide from here कि कब कौन सी ट्रांसफॉर्मेशन को मैंने यूज़ करना है। अगर आपकी लॉग नॉर्मल है तो आपने बॉक्स कॉक्स भी यूज़ कर सकते हैं, ये जॉनसन भी, काई स्क्वायर्ड है तो ये दोनों, वाइबुल है तो ये दोनों। तो आपकी जो सैम्पल डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसी नज़र आ रही है वो इन तीनों से देखेंगे या इन तीनों से देखेंगे, and then you can convert that like this. And this is how you can actually use the transformer to convert the data into really a normal distribution data. अब इसके अलावा अगर मैं अब गौर कीजिएगा यहाँ पे स्टैंडर्डाइज को इज इक्वल टू ट्रू करते हैं तो क्या होता है। Let's see, standardize is equal to true. मैं इसको रन करता हूँ, डी एफ को रन करता हूँ, यहाँ पे दोबारा से प्लॉट बनाते हैं, चेक करें, कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। रीज़न क्या है अब मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे अब मैं करता हूँ फॉल्स, यहाँ पे भी करता हूँ फॉल्स। अक्सर औकात ट्रू की वैल्यू आपकी उस, उस वैल्यू के अंदर डिफ़ॉल्ट होती है। अब चेंज आई है which I can actually see, and here you, you can see that कि यहाँ पे डेटा जो है वो स्टैंडर्डाइज भी हुआ है, ठीक है। आपको चेंज नजर आएगी नंबर्स के अंदर और बिन्स के अंदर। You can also change the bins, और ये आप पे डिपेंड करता है कि आप बिन्स को किस तरीके से ड्रॉ करना चाहते हैं, ठीक है। And this is how you can actually work, और आप इस तरीके से अपना प्लॉट जो है वो ड्रॉ कर पाएंगे और आपका डेटा जो है वो इस तरीके से आप देख पाएंगे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करके। ये मैंने तीन मेथड आपको बताए हैं, इसके अलावा जो दूसरे मेथड्स हैं वो आप भी देख सकते हैं। और डेटा को नॉर्मलाइज, यानी कि आपका डेटा जो नॉट नॉर्मल है उसको नॉर्मलाइज करके देख रहे हैं आप, ठीक है। इन मेथड्स को हम बेसिकली normalization भी बोल सकते हैं अगर आप सिर्फ लॉग ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हैं या डिफरेंट किस्म के ट्रांसफार्मर जो एक इंडिविजुअल वैल्यू पे लग रहे हैं। स्टैंडर्डाइजेशन या scaling क्या होता है, आपका डेटा स्केल में ले आना। नॉर्मलाइज ये होता है कि आपके डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन पे इम्पैक्ट लेके आना, ठीक है। दोनों जो हैं वो सेम काम भी कर सकते हैं, आपके डेटा को नॉर्मल भी कर सकते हैं, but you have to actually use this in different conditions.